कैसे पहचाने के लिए पहुआ करा यहां थो पहेचानने के लिए जर्वालक्राइब कर सकते हैं। वो चामने जो यह बहुत यह चा थमसेप्ट नाइस ली एक्सिलेंट है इंडी केमिस्टरी बुक निउ अपरोच तो ऑपरोच तो इस लाइस लिए लिए है लाइट नाओ देख थे कैसे हम फिजिकली कैसे पहले आप प्रिजिकल में क्या हो ज़कता है या तो color होगा या state होगा या order होगा तो without adding any chemical सबसे पहले हम क्या करते है order देखते हैं तो ammonia has got very sharp biting characteristic order आपको दूर से पता चल जाएगा this gas is ammonia okay now अगर इनको आप gas को inhale करेंगे तो you will find कि अपर पार जो nasal passage है थोड़ा सा इरिदेशन होगी burning sensation होगी and in few seconds अगर और थोड़ा सा deep breathe in करते हैं तो थोड़ा थोड़ा आपके eyes में से tears भी आ जाएंगे ठीक है but it has got a very sharp biting characteristic order है जो आपको एकदम से पता चल जाएगी एक ammonia की होती है इसी चलो ने एक hydrogen sulfide gas के लिए होती है वह तो बिल्कुल होती सड़े वैंडे रॉटन एग लाइक स्मेल ठीक है बाकी आपके कोई पे जो गैसे हैं वो तो उनकी smell इस तरह की नहीं है तो अमोनिया आपको बिल्कुल दूर से पता चल जाएगा ठीक है इसके बाद आप अब टाइब दीचे कर अब अब आप मईस्रेट मस्वा does लेकर आएंगे तो ब्ताइब कर आईए तो ब्लू हो जाएगा दिरीजनेज लिए इस ₩ जाएगे अग्यों में विबाद हम पेपर नी लाते हैं तो लिगो बिस इनसिलीक सकते कि यां स्लीशन भात इन बुप दा बेस इंडिकेटर फिनॉप्थिलीन बीपी तो फिनॉप्थिलीन इस कर लेकिन जैसी आप बेस डालते हैं वैसे ही चिंज तो पिंक कलर तो अगर आप अमोनिया ग्यास को फिनॉप्थिलीन सब्सक्राइब कर सकते हैं तो इसमें क्या कर सकते हैं यह इन्विजिबल लिंक बन जाएगी आपके इन्विजिबल लिंक मतलब क्या है कि आपने गोली पे लोग कर सकते हैं आपको क्या करना है कलर ले सेलुशन फिन अप्थिलीन का लेना है उसके अंदर आप अमोनिया आपका पास जो लिक्विड अमोनिया लाब में होगी वो थोड़ा सा डाल दीजे तो मोमें यू पूट पिंक कलर हो जाएगा इसके बद आप किसी के कपरों पर हैंकी पर कहीं तो भी दाल दीजे तो की शर्ट इनीशेली कैसे हो जाएगी पिंक कलर की लेकिन यू नो अमोनिया इस अग्यास वहां से निकल जाएगी एवापरेट हो जाएगी वेपराइज हो जाएगी और फिर क्या होगा आपके पास पापस कल ले सेलुशन हो जाएगा तो बेरी बेर एख लिया है और आगर हमने टर्मरीं टर्मरी्क पैपर लिया है यSpace लिया है तो ढताट我在Mr. और अमोनिया तर वांट कowई किमिकल दाय रियाभ स्विया तो यह on the basis of op physical property जाहाऊ गावक्ट प्ले आपास है hydrogen chloride gas या हम उसके पास लेकर आया concentrated hydrochloric acid so you will find that there will be dense white fumes तो अगर माल लीजिया आपका यहां पे इस test tube में ammonia है और आप इसके पास HCl लेकर आते है रोड दिप्देन HCl concentrated even dilute के साथ भी दिखता है लेकिन हलका दिखता है concentrated के साथ जादा देखता है so you will start finding यहां पे dense white color के fumes दिखाई देंगे and these fumes are of ammonium chloride ठीक है और अगर यह रोड थोड़ी से अंदर ले जाएंगे तो आप यहां देखेंगे कि size of the test tube में ammonium chloride जो है वो deposit हो क्या है why because ammonium chloride is a sublime solid sublime solid का मतलब क्या है sublime solid का मतलब है कि यह solid जब जब सब्साभी heat करेंगे तो see the vapor बनाएंगा okay right cool करेंगे तो वापस solid बन जाएगा तो क्या नहीं आया इस ते यह इस इसके अंदर नहीं आया तो liquid state इस ने liquid state को miss कर दिया okay hence it is sublime solid चलों reverse of sublimation क्या होता है we call reverse of sublimation as D sublimation we also call this as deposition okay next बहुत interesting test है यह तो बहुत ही अच्छा है और यह आपके कोर्स में इस पर questions भी बहुत आते हैं इसमें क्या करेंगे if you take copper sulphate solution और आप इसमें ammonia gas pass करते हैं बबल करते हैं तो इस copper sulphate में क्या होगा copper sulphate का copper और ammonia in water will form ammonium hydroxide NH4OH बना लेका ammonia with water आपने डालना है copper sulphate तो ammonium sulphate बन जाएगा ठीक है और आपके पास प्रोडक्ट आएगा copper hydroxide राइग यह copper hydroxide का कलर कैसा होगा blue color का so this is blue color right copper hydroxide is blue in color right इस तरह का blue color हो जाएगा ठीक है अब अगर हम थोई देर और पास करते हैं this is of ammonia doubt then what will happen you blue color copper hydroxide जो है this will dissolve ठीक है and it will form d blue color तो यह PPT है और यह क्या बन गया d blue color but this is solution यह precipitate नहीं है यह solution और क्यों बगाएं which compound is from the compound is tetraamine copper sulfate which is strong the tetraamine copper sulfate is d blue in color which is formed when ammonia in excess is passed through copper solution copper salt solution can be nitrate can be sulfate can be chloride now another interesting thing is यह वाला टेस्ट आप थोड़ा हाई लेवल पर करेंगे आप 12 में करेंगे 11 में करेंगे ठीक है आप जाहें तो इसको यहां पर भी नोट कर सकते हैं that is if you take Nessler's reagent तो Nessler's reagent क्या होता है it is potassium mercury iodide Nessler's reagent में जैसे ही आप ammonia gas दालते हैं it changes to brown precipitate तो यह क्या है आपने chemical डाला Nessler's reagent आपने chemical डाला copper sulfate आपने chemical डाला HCl in all these three cases हमाई जो ammonia gas है वो react करते हैं और chemically हमको एक observation देते हैं जिससे हम confirm कर देते हैं that gas is ammonia हाँ भई यह ammonia है कोई और gas नहीं है हना interesting चलिए इसको अच्छे से practice कर लीजेगा specially आप यह वाला पार्ट तो copper sulfate के साथ अच्छे से कर लिए कि बोर्ड में तो यक्सर आता है को जए देता हैं कर दो देता हैं